मित्रों, आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि 9 फरवरी, 10 फरवरी एवं 11 फरवरी का दिन कर्क राशि वालों के लिए कैसा बीतेगा। आने वाले तीन दिनों में कर्क राशि वालों के जीवन में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, अगर आप ये सारी बातें जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा। इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले तीन दिनों का अनोखा टोटका एवं भाग्यशाली रंग है, तो आप उसे भी देखें। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके प्रेम संबंध के बारे में। मित्रों, आने वाले तीन दिनों से पहले यदि आपने अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से कोई भी वादा किया था, कोई भी प्रॉमिस किया था, तो आने वाले समय में अपने वादे को, अपने प्रॉमिस को आपको निभाना होगा, क्योंकि यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आने वाले समय में आपका प्रेम संबंध बहुत ज़्यादा खराब होगा। तो आने वाले समय में इन छोटी-मोटी बातों पर आपको ध्यान देना होगा। मित्रों, आने वाले तीन दिनों में यदि आपके घर परिवार की बात करें तो आपका पारिवारिक जीवन सामान्य रहेगा, न ज़्यादा बेहतर न ज़्यादा खराब। मित्रों, आने वाले समय में यदि आप अपने घर परिवार में कोई भी परिवर्तन, कोई भी बदलाव करना चाहते हैं तो परिवर्तन करने से पहले अपने घर वालों से आपको बात करना होगा, क्योंकि यदि आप ऐसा नहीं करते हैं, अपने घर वालों से यदि आप राय मशवरा नहीं करते हैं तो आपका पारिवारिक जीवन खराब हो जाएगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके धन संपत्ति की बात करें तो पैसों के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके किसी पुराने मित्र के कारण आपको पैसे कमाने का मौका बहुत ज़्यादा मिलेगा और इस कारण से आने वाले समय में आपका आर्थिक जीवन बेहतर एवं शानदार होगा।
तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में आपके लिए अनोखा टोटका एवं भाग्यशाली रंग क्या होगा। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको किसी गरीब इंसान को, किसी गरीब व्यक्ति को अपनी क्षमता के अनुसार, अपनी इच्छा के अनुसार कुछ दान पुण्य करना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली रंग है सिल्वर एवं सफ़ेद। तो यही था आपके आने वाले समय का राशिफल। तो आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय बाबा भैरव कमेंट कर दें। धन्यवाद।